आईपियल 2022 के 38 में मुकाबले में 25 अप्राइल को पंजाब किंग्स ने चिन्ने सूपर किंग्स को 11 रन से हरा दिया 2016 के बाद पहली बार आईपियल में खेल रहे रिशी धवन ने शानदार गैन्दबादी की लेकिन उनकी बॉलिंग से ज़्यादा उनका लुक चर्चा में रहा आपको बता दें ये मैच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला गया मुकाबले में पंजाब किंग्स के लिए रिशी धवन को भी खेलने का मौका मिला था खास बात ये थी कि धवन 6 साल बाद आईपियल में कोई मुकाबला खेलने उतरे थे बतादें मुकाबले में रिशी दवन को फेज मास पहन कर गैंद बाजी करते हुए देखा गया जिस से फैंस हैरत में पढ़ गए इस पार दर्शी मास के चलते दवन का नाक और उपरी हिस्सा ढखा हुआ था दवन हाली में नाक इंजिदी से उबर कर लोटे हैं जिसके चलते उन्होंने गैंद बाजी के दौरान खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए मास पहना था दवन ने गैंद बाजी में शांदार प्रदेशन करते हुए शिवम दुवे को अपना शिकार बनाया आई पील 2022 की निलामी में रिशी दवन को पंजाब किंग्स ने 55 लाक रुपे में खरीदा था आउक्शन में दवन का बेस प्राइस 50 लाक रुपे था उन्हें खरीदने के लिए संराइजिस हज़राबाद ने भी बोली लगाई थी दवन ने विज़े हजारे टॉफी के पिछले सीजन में हिमाचर प्रदेश की किताबी जीत में और राउंटर प्रदेशन करके सुर्कियां बटोरी थी आपको बता दें कि रिशी दवन के अंदर ये दर तब से बैटा है जब वो इस साल रंजी टॉफी के एक मैच के दोराण चोटिल हो गए थे इस मैच के दोराण रिशी दवन के नाग पर गैन लगी थी जिसकी वज़े से उन्हें काफी गहरी चोटा आई थी बाद में उनकी सरजरी हुई तब ही से रिशी दवन गैंदबाजी के दोराण ये प्रोटेक्शन शील्ड पहन कर आते हैं उन्होंने नेट्स में भी गैंदबाजी की प्रैक्टिस के वक्त इस शील्ड को इस्तमाल किया था रिशी दवन्द विजय हजारे टॉफी के 2021 बाइस सीजन में 458 रनों के साथ दूसरे सबसे ज़्यादा रन मनाने वाले खिलाडी रहे हैं वही आठ मैचों में 17 विकेट लेकर वो सरवदिक विकेट लेने के मामले में दूसरे नमबर पर रहे दवन्द अंतराष्टे स्तर पर भी भारत का परतिने दूख कर चुके हैं इस कबर में फिलाल इतना ही बनरीया वन इंडिया हिंदी के साथ